Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो में आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील, हम सब की चहेती नाज़िया इलाही खान जी का बड़ा ही दमदार और बेबाक रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
तरीके के यहाँ आई I T में हुआ। बहुत सारे आरोप ये भी लगते हैं कि मुस्लिम इंस्टीट्यूशंस में भी तो ब्लास्फेमी होती है हिंदू के खिलाफ, लेकिन आ, लोग बोलते हैं, खुलेआम बोलते हैं। वैसे तो मुस्लिम के खिलाफ, मुस्लिम रिलीजन के, इस्लाम के खिलाफ कोई कुछ बोले तो तन से जुदा हो जाता है, लेकिन हिंदूज आज भी टॉलरेंट हैं और ऐसा काम नहीं करते हैं। जब मुस्लिम माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस में जो ब्लास्फेमी हो रही है उसका क्या?
मैं आपको बता देती हूँ, मैं
मदरसे में बताया जाता है, मदरसे में बताया जाता है, बहुत सारी जगह पे।
मैं अपना ही प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको बता देती हूँ। एक तो मैं अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताऊंगी और एक मैं आपको जो घटना घटी है उसके बारे में बताना चाहूंगी। देखिए रोहित भाई, मैं कैलकाटा गर्ल्स इवनिंग कॉलेज से मैंने इलेवन ट्वेल्व किया है, कैलकाटा गर्ल्स इवनिंग कॉलेज से, ठीक है। और वहां पर नब्बे परसेंट मुसलमान लड़कियां होती थी, क्योंकि काफी गरीब गरीबी हमने देखी है। तो इवनिंग कॉलेज में क्या होता था कि पैसे बहुत कम लगते थे, फीस बहुत कम लगती थी, इसलिए वहां पर हमने एडमिशन लिया था। मेरी बड़ी बहन भी वहीं से पढ़ी और मैंने भी वहीं से अपना हायर सेकेंडरी कंप्लीट किया। तो वहां के आसपास के, वो पूरी मुस्लिम कम्युनिटी थी, पूरी पूरी पूरा मुस्लिम गैदरिंग एरिया था, highly populated Muslim gathering area था। तो वहां पर कॉलेज से हम लोग साढ़े नौ बजे जब निकलते थे, क्योंकि इवनिंग कॉलेज था तो साढ़े नौ बजे वो खत्म होता था। तो जब वो साढ़े नौ बजे इवनिंग कॉलेज खत्म होता था तो सारे लड़के जो हैं मुसलमान, वो वहां पर अड्डाबाजी करते थे। कभी लड़कियों का पिछाड़ पे हाथ मार रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं।
हम्म।
तो जब कंप्लेन करते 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 जब जब प्रोफेसर को हम लोगों ने जा करके लिखित रूप में कंप्लेन किया, तो दो मुस्लिम प्रोफेसर दो मुस्लिम प्रोफेसर एक लेडी और एक जेंट्स, बाहर गेट पर खड़े हो जाते थे कि आप अब जाइए, हम लोग खड़े हैं। और सबके गार्जियन को कहा गया कि आप लोग लेने के लिए आया कीजिए, लेकिन किसी ने भी पुलिस कंप्लेन नहीं किया।
हम्म।
और तब मेरे पास भी इतनी अकल नहीं थी कि मुझे जाकर के पुलिस कंप्लेन कर देना चाहिए।
हम्म।
इलेवन ट्वेल्व में एक बच्ची की अकल क्या ही हो सकती है, तो मुझे भी इतनी अकल नहीं कि मुझे जाकर के पुलिस कंप्लेन करना चाहिए। मैंने जब घर पे ये बात कही तो घर पे मुझे यही कहा गया कि तुम अकेले क्यों बोलोगी, बाकी भी तो लड़कियां हैं, वो उनको भी तो बोलना चाहिए, सब ग्रुप बनाकर चलना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि मुसलमान लौंडे, मुसलमान लड़के जो अश्लीलता का नंगा नाच करते हैं, ये उनके घर से भी उनको अनुमति मिलती है, ये उनको उनके समाज से भी अनुमति मिलती है, और ये उनको मजहब के ठेकेदारों से भी अनुमति मिलती है।
हम्म।
उसके बाद मैं दूसरा आपको घटना अपने साथ का ही बता देती हूँ, मेरी आंखों देखी बता देती हूँ। मैंने रफी अहमद खदवाई रोड के मौलाना आजाद कॉलेज में ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन लिया था कैलकाटा में। रफी अहमद खदवाई रोड मौलाना आजाद कॉलेज में ग्रेजुएशन का एडमिशन लिया था। सोशियोलॉजी ऑनर्स का मेरा ये था, मतलब कोर्स था। हालांकि बाद में मैंने बी बी ए किया, मैंने वो आर्ट्स छोड़ ही दिया, मैंने बाद में B B A L L B किया। तो वहां पर मैंने देखा कि वहां पर बजाबते जमात के हिसाब से नमाज होती थी मौलाना आजाद कॉलेज में। अच्छा, वहां पर भी seventy percent, seventy four percent, seventy five percent मुसलमान स्टूडेंट होते थे और फिफ्टीन परसेंट, सिक्सटीन परसेंट जो है वो हिंदू स्टूडेंट्स होते थे। पर हिंदुओं के आस्था के लिए, हिंदुओं के पूजा पाठ के लिए कोई भी वहां पर इंतजाम नहीं था। पर जमात के हिसाब से नमाज होती थी जुमा की जुमा वहां पर। और बजाबते मौलाना आजाद कॉलेज रफी अहमद खदवाई रोड कलकत्ता में, कैलकाटा में, वहां पर बजाबते मस्जिद बनाई गई थी। और मैं अभी जो आपको बताने जा रही हूँ आपकी आंखें पड़ जाएंगी कि उस मस्जिद के अंदर अश्लीलता होती। उस मस्जिद, जो कमरा जो मस्जिद के लिए बनाया गया था और जानमाज मुसल्ला बिछा रहता था, उसके अंदर अश्लीलता होती थी। और टारगेट करते थे मुसलमान लड़के कि वो हिंदू लड़कियों को ही अपना गर्लफ्रेंड बनाएंगे और उन्हीं को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करेंगे। और जब मैंने इस पर आवाज उठाई तो आपको पता है साढ़े तीन महीने में मुझे टी सी मिल गई। मेरी मदर को जब बुलाया गया कि पेरेंट्स कॉल हुआ है, आपकी मदर को बुलाया जाएगा, तो मेरी मदर को जब बुलाया गया और जब सारी बातें हुई तो मेरी माँ ने कहा कि टी सी एक्सेप्ट है, लेकिन ऐसी गंदगी मेरी बेटी एक्सेप्ट नहीं कर सकती और ऐसे कॉलेज में वो पढ़ नहीं सकती। तो आप सोचिए, अब मैं आपको बता देना चाह रही हूँ कि अभी हालिया में हालिया में एक, एक मैटर को दबाया गया है। ए, अजमेर शरीफ में एक मौलाना साहब का, यही दो हज़ार चौबीस की बात है, ड्यूरिंग इलेक्शन की बात है, अजमेर में एक मौलाना साहब का मर्डर हुआ है। अच्छा, अजमेर के मुसलमान ने क्या किया कि उसको हिंदू मुस्लिम बनाने की बहुत कोशिश की। बाद में जब इन्वेस्टिगेशन पुलिस के द्वारा किया गया तो पता चला कि छह उसी के शागिर्द, उसी से जो पढ़ते थे, उन्होंने उसका मर्डर किया। जब उन छह बच्चों से पूछा गया कि आपने मौलाना साहब को क्यों मारा, तो उन बच्चों ने बताया कि मौलाना साहब हम लोगों के साथ जबरदस्ती अनल सेक्स करते थे और ब्लो जॉब करवाते थे और घंटों करवाते थे। हम परेशान हो गए थे क्योंकि हमारे घर वाले भी हमारी बात नहीं सुनते थे, हमारे घर वाले भी हम पर यकीन नहीं करते थे, पर हम छह जानते हैं कि हमारे पर क्या बीत रही थी, तो हमने गुस्से में मार दिया। अब आप सोचिए कि मदरसे में ये क्या हो रहा है। उसके बाद फिर मैं आपको बता देना चाहती हूँ, अब्दुल हफीज, इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जो है ये ये स्टार्ट हुआ है, ये ये उत्तर प्रदेश यू पी का है, ये इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ। ये मैं पन, आपको आ, पंद्रह जून दो हज़ार चौबीस का रिपोर्ट दे रही हूँ, मात्र तीन दिन पहले का रिपोर्ट दे रही हूँ, ठीक है।
हम्म।
ये क्या करते थे, जो बच्चियां आती थी मदरसे में पढ़ने के लिए और जो बच्चे आते थे वो जब सुसु करने के लिए, वॉशरूम के लिए जब वो जाते थे तो ये मोहम्मद हफीज साहब बाथरूम में घुस जाते थे और अपने हाथ से सब, सब बच्चों का प्राइवेट पार्ट धोते थे। और वो प्राइवेट पार्ट धो, ऐसा मतलब जो धोने का तरीका होता है वो भी नहीं, मतलब पंद्रह पंद्रह मिनट, बीस बीस मिनट, पच्चीस पच्चीस मिनट धुलाई करते थे ताकि वो टच करते रहे उसको, प्राइवेट पार्ट्स को। और ये देखिए न्यूज में हाथ में लेकर के बैठी हूँ, ये देखिए ये न्यूज है।
हम्म। राइट।
तो मुझे लगता है कि इनको भी इनके घर से इनकी बीवी और इनकी अम्मा ने बोला होगा, अनुमति दी होगी। देखिए रोहित भाई, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, इस क्रोनोलॉजी को समझना बहुत सिंपल है। आज आपके पास अगर कोई पंद्रह साल का साल की बीस साल की बच्ची आएगी ना, आप उसको बच्ची की नजर से देखिए। मेरे पास मेरे इंटर्न आते हैं जो इंटर्नशिप के लिए आते हैं, मैं उनको बेटा बोलती हूँ, मैं उनको बच्चा बोलती हूँ, मैं उनको बच्चे की नजर से सिखाती हूँ, मैं उनको छोटे भाई, छोटा भाई क्या होता है, छोटी बहन क्या होती है, अपने अपने बच्चों जैसे होते हैं।
हम्म।
तो अब आज मे, मे, मैं खुद पंद्रह साल के बेटे की माँ हूँ, तो मेरे पास पंद्रह साल का बच्चा आएगा तो वो मेरे बेटे के ही बराबर होगा।
हम्म।
लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी में ऐसे मर्द हैं जिनके पास पांच साल की बच्ची, छह साल की बच्ची भी औरत दिखाई देती है और वो छह साल की बच्ची को भी देख करके सिड्यूस्ड हो जाते हैं। तो ये अपब्रिंगिंग पर डिपेंड करता है, ये कंप्लीटली अपब्रिंगिंग पर डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म।
हमारी माँ ने हमें क्या परवरिश दी है ये बहुत महत्वपूर्ण है। जरूरी नहीं है कि हम सभ्यता संस्कार भी अपने उस यूनिवर्सिटी से और उस स्कूल से, उस कॉलेज से सीखें जहां पर हम पढ़े हैं। आपको मैं ये भी बताती चलूं कि मैंने अपने बचपन में चार्मिंग स्कूल, एक बहुत छोटा सा स्कूल था, वहां से मैंने क्लास फोर किया। उसके बाद फिर मैंने एक ऑर्फन स्कूल से, जहां पर यतीम के बच्चे पढ़ते हैं, फाइनेंशियली क्राइसिस की वजह से मैंने उस ऑर्फन उर्दू स्कूल से मैंने क्लास टेन किया है। लेकिन बाकी की सभ्यता तो मेरी माँ ने मुझे दी ना।
हम्म।
बाद में मैंने अंग्रेजी पढ़ी, बाद में मैंने बाकी चीजें पढ़ी, बाद में मैंने अपने आप को ग्रूम किया।
हम्म।
लेकिन ये जो सभ्यता मेरे अंदर आई है, ये जो संस्कार मेरे अंदर आया है, ये जो नेचर मेरे अंदर आया है, ये ये तो मेरी माँ का दिया हुआ है ना। आज मैं इतने कमांड से कहती हूँ कि मैं अरबी जानती हूँ, मैं फारसी जानती हूँ, मैं इंग्लिश जानती हूँ, मैं बंगाली जानती हूँ, तो मैं किसकी वजह से जानती हूँ?
राइट।
ये मैं अपने मत, अपने माँ के परिश्रम की वजह से जानती हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे बैठ करके समझाया और पढ़ाया। So I think in in crux कि आई I T Bombay के यूनिवर्सिटी ने जो वन पॉइंट टू लाख की पेनल्टी लगाई है, एक तो ये बहुत कम पेनल्टी है, दूसरी कि इन तमाम बच्चों को बिल्कुल सस्पेंड करना चाहिए और ऐसा सस्पेंड करना चाहिए कि इनको किसी भी यूनिवर्सिटी में कोई भी एडमिशन ना मिले, ताकि माँ बाप को समझ में आए कि उनके अंदर क्या कमी रह गई थी अच्छी परवरिश देने के लिए।
हम्म। Right right thanks a lot Nazia ji, बहुत बढ़िया डिस्कशन रहा और आपके साथ डिस्कशन हमेशा ही बिल्कुल ज्ञानवर्धक होता है। जल्दी एक डिस्कशन और करेंगे, अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे आपने देखा नाज़िया खान जी ने इन मुल्ला मौलवी से लेके मजहब के ठेकेदारों को धो डाला और बात की आई I T Bombay के छात्रों के, जिन्होंने थोड़े दिन पहले भगवान राम और सीता माँ का अपमान किया था। अब आई I T Bombay ने उनके ऊपर एक लाख बीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.